नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी लोगों का। चलिए एक छोटा सा काम करते हैं, एक छोटा सा टास्क लेते हैं। अगर आप इस टास्क को पूरा करते हैं तो अच्छी बात है। टास्क की बात करते हैं तो आज से जो है क्या करना है कि आप सभी लोगों को हर एक चैप्टर जो भी आप तैयारी कर रहे हैं उस चैप्टर को 10 टॉपिक्स में डिवाइड करिए। एक कॉलम बना लीजिए, एक ए फोर सीट ले लीजिए कि पहले जैसे biochemistry में आपने अमीनो एसिड ले लिया, अमीनो एसिड ले लिया पूरा चैप्टर, अब अमीनो एसिड की प्रॉपर्टी, स्ट्रक्चर सब कुछ इसमें आ जाएगा। फिर आपने प्रोटीन ले लिया, फिर आपने डीएनए ले लिया। कहने का बेसिक सेंस ये है कि आपको जो है वो टोटल हर टॉपिक, हर चैप्टर को 10 टॉपिक में तोड़ लेना है, ठीक है। तो आपने क्या किया कि हर चैप्टर को ब्रेक कर लिया आपने कितने टॉपिक्स में, 10 टॉपिक्स में, ठीक है। अब इन 10 टॉपिक्स में सबसे पहला काम क्या करना है, डेली डेली 10 टॉपिक्स के हर जो 10 टॉपिक्स डिवाइड कर लिया, यानी टोटल 10 डेज, ठीक है, 10 दिन। तो अब इस तरीके से अगर मेरे पास जो है, अगर आप 10 यूनिट टारगेट कर रहे हैं और 10 यूनिट टारगेट करें, अभी अगर मैं मान लूं कि आपके पास एग्जाम जनवरी के अप्रॉक्स हो रहा है तो लगभग लगभग जो है 2 महीने होंगे, तो 2 महीने में मतलब 60 दिन के आसपास है। तो आप क्या करिए कि अब हर दिन 2 टॉपिक, ठीक है, हर दिन 2 टॉपिक पकड़िएगा और 2 टॉपिक के हर टॉपिक से एटलीस्ट 10 क्वेश्चंस, ठीक है, 10 क्वेश्चंस एटलीस्ट जो है वो 10 क्वेश्चंस आपको क्या करने हैं, सॉल्व करने हैं, ठीक है। और ये तो क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे, कहाँ से, जिस, अगर आपके पास कोई बुक है पीवाईक्यूज की तो वहां से ले सकते हैं, या Vedemy की जो पीवाईक्यू वेदा बुक है, आप Vedemy की पीवाईक्यू वेदा बुक से भी जो है आप काम कर सकते हैं। देखो मैं फिर से क्या समझाने की कोशिश करूंगी, टारगेट टेबल बनाना है, टारगेट टेबल, टाइम टेबल की बात नहीं करो, आप सुबह कर रहे हैं कि शाम में कर रहे हैं कि 2 घंटे कर रहे हैं कि 4 घंटे, मुझे उससे मतलब नहीं है। कहने का मतलब एक यूनिट, उस यूनिट को, या उस चैप्टर को, एक यूनिट को आपने जो है टोटल कितने में, 10 चैप्टर, 10 टॉपिक्स में किया। अब 2 टॉपिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, यानी कि हर टॉपिक से 10 क्वेश्चन, यानी डेली जो है वो 20 क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है, डेली 20 क्वेश्चन सॉल्व करना। पहले ये 20 क्वेश्चन जो है वो आपको पीवाईक्यू से सॉल्व करने हैं, ठीक है, पीवाईक्यू से सॉल्व करने हैं। अब यहीं पे गेम शुरू होता है, गेम असली पीवाईक्यू का सोल्यूशन नहीं है। और ध्यान है कि पीवाईक्यू का सोल्यूशन बिना आंसर देखे करना है, मतलब आंसर नहीं देखना है, आंसर देख के अगर सॉल्व किया तो फिर गड़बड़। आप क्वेश्चन में भले ही आधे घंटे दीजिए, जैसे भी दीजिए, मुझे इससे मतलब नहीं, लेकिन क्वेश्चन को जो है जब तक बिना आंसर देखे कॉन्फिडेंट नहीं हो पा रहे, क्वेश्चन को जस्टिफाई आंसर देख के नहीं करना है। कैसे सॉल्व करना है, क्वेश्चन को अगर किसी स्टेटमेंट में कंफ्यूजन है तो उसे पढ़ के सॉल्व करिए, ठीक है, don't look at the answer, ठीक है, नो आंसर नवंबर वाला जो कहानी होती है ना, don't look at the answer, answer देखना ही नहीं, मतलब भूल जाओ कि कोई आंसर जैसी चीज होती है। और यही गेम है असली। गेम असली क्या है कि आपको आंसर नहीं देखना है, आप उसको जस्टिफाई करने के लिए चेक करने, कुछ बोलेगा कि चेक कैसे करेंगे सही है कि गलत, यही तो गेम है कि सही और गलत आपको अपने इंफॉर्मेशन से जस्टिफाई करना, आंसर से नहीं। तो आप क्या करोगे कि 20 क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, अगर किसी स्टेटमेंट में कंफ्यूजन हो रहा है, किसी क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो रहा है, तो आप उसको जस्टिफाई करोगे या तो खुद अपने नोटबुक से पढ़ के, या तो आप गूगल देख के, या कोई अपना टूल यूज करके आर्टिकल्स पढ़ के, लेकिन never look at the answer, ठीक है, आपको कोई भी आंसर नहीं देखना है। और ये जो 20 क्वेश्चन होने चाहिए टॉप लेवल के होने चाहिए, ऐसा लल्लू पंजू वाला नहीं, अच्छे क्वेश्चन होने चाहिए, बड़े question, experimental question, party Parsi type of question होने चाहिए। तो ये काम करना है आपको कि टारगेट बनाना है, हर यूनिट को तोड़ देना है आपके किसमें, दस टॉपिक्स में, और पर डे दो टॉपिक्स के बीस क्वेश्चन, और वो बीस क्वेश्चंस जो है उन्हें बिना आंसर के सॉल्व करना है, बिना आंसर के। Don't look at the answer. मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर आप ये करते हैं तो ये आपके नॉलेज को इन्हांस करेगा और कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेगा, क्योंकि आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आएगा कि मैं किसी क्वेश्चन को जो जस्टिफाई कर रहा हूं या उसे चेक कर रहा हूं on the basis of explanation या on the basis of my information, not on the basis of answer key. ठीक है, ये ध्यान है आपको करना कुछ इस तरीके से कि पहले हर जो यूनिट टारगेट करे उस यूनिट को तोड़ो दस टॉपिक्स पे, ठीक है, उन दस टॉपिक्स में से टू टॉपिक्स पर डे, ठीक है, पर डे। अब पर डे, अब बाकी ये जो है दो टॉपिक्स निकालो, एक टॉपिक्स निकालो, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से करना, ऑन एन एवरेज दो टॉपिक्स पर डे। इन दो टॉपिक्स से कितने twenty top level questions, twenty top level questions आप करेंगे, और इन ट्वेंटी टॉप लेवल को क्वेश्चंस को जब सॉल्व करेंगे तो विथ इंफॉर्मेशन सॉल्व करेंगे, विथ नोटबुक सॉल्व करेंगे, विथ गूगल सॉल्व करेंगे हर स्टेटमेंट के लिए, but but never look on the answer. ठीक है, आंसर पे आपको नहीं देखना है, ये ध्यान होना चाहिए। उसके बाद जब ये twenty question properly knowledge basis पे सॉल्व कर लेंगे तो फिर आपको एक तरीके से ट्वेंटी सिमिलर क्वेश्चंस को डिजाइन करना है। क्या करना है? ट्वेंटी सिमिलर क्वेश्चंस को डिजाइन करना है। जब आप डिजाइन करोगे तो ऑलरेडी जो है कि मतलब उससे और किस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है जनाब, तो ये जो है ये काम करना है। तो हर टॉपिक से बीस क्वेश्चंस हो जाएंगे, और अगर मैं दस यूनिट की बात करूं तो दस यूनिट, दस यूनिट से दस टॉपिक, तो टेन इंटू टेन यानी हंड्रेड टॉपिक्स, और हंड्रेड टॉपिक से यानी बीस क्वेश्चन, दस पीवाईक्यूज, दस नए, तो यानी दो हजार क्वेश्चन, दो हजार में से एक हजार नए क्वेश्चंस आपने खुद सोचे हैं, अपने ब्रेन से सोचे हैं, तो आप सोचिए कि गेम, गेम जो है कहां तक आ जाएगा। तो पहले आप जो है ये आपको टास्क है हर दिन का, ठीक है, तो ये टास्क अपने दिमाग में रख लीजिएगा और टास्क को पूरा करके आप दिखाइएगा जो भी इंटरेस्टेड हो, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। ठीक है, तो अच्छा लगा तो टास्क नीचे लिख के बताइए कि yes you are ready and you are going to do the task from today onwards. Okay, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care, all the best, जय हिंद।